Gaming channel grow kaise kare? दोस्तों ये जो सवाल है मुझे YouTube पर सबसे ज्यादा पूछा जा रहा है कि सर हमारे gaming channel को Grow करने का कोई आइडिया बताइए, कोई ट्रिक ऐसी बताइए जिससे हमारा gaming channel Grow हो सके, आगे हम फ्यूचर में उस पर करियर बना सकें। तो दोस्तों आज की इस video को आप कंप्लीट देखना। आज की इस video में पांच ऐसे मेथड मैं आपको लेकर आया हूं, अगर जिन्हें आप अपने चैनल पर अप्लाई करते हो, वो भी gaming channel पर, तो आप अपने gaming channel को बहुत ही जल्दी Grow कर पाओगे और उससे अर्निंग भी कर पाओगे। तो दोस्तों आपको इन पांच मेथड में से तीसरे नंबर का मेथड बिल्कुल भी मिस नहीं करना है, क्योंकि यही सीक्रेट है एक gaming channel को Grow करने का, आगे बूस्ट करने का। तो आपको इस video को बिल्कुल मिस नहीं करना है और ना ही स्किप करना है। तो चलिए video को शुरू करते हैं। Let's start it. Number one, improve your video quality. दोस्तों आप लोगों ने YouTube पर अक्सर देखा होगा उन्हीं लोगों की वीडियोस ज़्यादा चलती हैं जो बड़े-बड़े यूट्यूबर हैं, जैसे कि TechnoGamerz है, Total Gaming है, इनकी वीडियोस YouTube पर बहुत ही ज़्यादा रैंक करती हैं। तो इनका जो सीक्रेट्स है वो मैं आपको बता दूं, ये किस तरीके से अपनी वीडियोस को बनाते हैं और किस तरीके से YouTube पर अपलोड करते हैं और किस तरीके से जो ऑडियंस YouTube पर आ रही है उसे अपनी तरफ को खींचते हैं, उसे अपनी वीडियोस पर रोके रखते हैं। मैं आपको एक एक चीज़ बताऊंगा। दोस्तों आप लोगों ने YouTube पर अक्सर देखा होगा ये जो बड़े-बड़े यूट्यूबर हैं जैसे कि TechnoGamerz है, Total Gaming है, आपने इनकी वीडियो जब देखी होंगी तो आपने एक बात नोटिस नहीं करी होगी, जब भी ये video कोई क्रिएट करते हैं तो इनमें इनकी जो वॉइस क्वालिटी है वो बिल्कुल क्लियर आती है। तो पहली बात आपको अपनी वॉइस क्वालिटी बिल्कुल क्लियर करनी है। और दूसरा जो सीक्रेट है इनकी video पर ऑडियंस रुकने का, वो मैं आपको बता दूं। मान लो जब भी आप कोई गेम खेलते हो, गेम खेलते खेलते उसमें कुछ ऐसा सीन आता है जो कि आपके ऑडियंस को पसंद आता है, यानी कि आपको भी अट्रैक्टिव लगता है कि हाँ इस पर मुझे बहुत ही ज़्यादा हंसी आई है, या फिर ये सीन मुझे देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, मैं इस सीन को पूरा देखूंगा। तो उस सीन को क्या करना है, आपको फर्स्ट में रखना है, यानी कि जब भी आप कोई video एडिट करो तो उस सीन को फर्स्ट में लाके रखो, जिसके बाद उस सीन को देखने के बाद आपकी जो ऑडियंस होती है वो आपकी वीडियोस पर रुकेगी। इससे आपकी video का वॉच टाइम बढ़ेगा और आपकी वीडियोस धीरे-धीरे चलने लगेगी। यहाँ पर आपको एक बात का और खासकर ध्यान रखना होगा, जब भी आप कोई video को एडिट करो तो उसे बिल्कुल हाई क्वालिटी में एक्सपोर्ट करना। अक्सर होता क्या है कि आप अपना डाटा बचाने के चक्कर में video को लो क्वालिटी में एक्सपोर्ट कर लेते हो, जिससे आपकी video की क्वालिटी खराब होती है और उसे YouTube भी रिकमेंड नहीं करता है। तो इसलिए कोशिश करें कि अपनी video को 4K quality में या फिर 1080 पिक्सल में रखना चाहिए। जब आपकी video की क्वालिटी अच्छी होगी तो YouTube खुद आपकी video को रिकमेंड करेगा। Number two, Number two, write a viral title. Viral title हमें किस तरीके से लिखना चाहिए? अब देखिए, आपको टाइटल ऐसा रखना होगा जो कि इंटरेस्टिंग हो और छोटा हो, तो इसलिए कोशिश करें अपने टाइटल को इंटरेस्टिंग बनाएं। और किस तरीके से बनाएंगे वो मैं आपको बता दूं। अब मान लीजिए मैं ये जो वीडियो बना रहा हूं वो बना रहा हूं कि YouTube channel grow Kaise karen, तो इस वीडियो का जो टाइटल होगा वो मैं कुछ इस तरीके से लिखूंगा, how to grow a YouTube channel fast. और इसके बाद में मैं यहां पर थोड़ी सी एक लाइन और दे दूंगा अंडरलाइन कर कर, नो CKBAIT। जब आप इस तरीके से अपनी वीडियो का टाइटल लिखोगे तो आपकी वीडियो का सीटीआर भी बढ़ता जाएगा और आपकी वीडियो आगे चलती जाएगी, जिससे आपका चैनल बहुत ही तेजी से ग्रो होने लगेगा। अब नंबर तीन पर जैसा कि मैंने आपको बताया था, ये आपका सबसे इंपॉर्टेंट भाग है। अगर आपने इसको मिस किया तो आप कुछ भी नहीं सीख पाओगे। और नंबर तीन पर जो आता है वीडियो को रिकमेंडेशन में लाना, यानी कि जो YouTube रिकमेंड करता है आपको उसमें किस तरीके से अपनी वीडियो को भेजना है या लाना है। दोस्तों यह एक बेस्ट तरीका है अपने gaming channel को Grow करने का। दोस्तों आप अपनी वीडियो को किसी बड़े यूट्यूबर के वीडियो के नीचे ले आते हो तो आपकी वीडियोस बहुत ही तेजी से चलने लगेगी, क्योंकि जो व्यूअर जो बड़े गेमर की वीडियो देख रहा है अगर उसके जस्ट नीचे आपकी वीडियो आ जाए तो उस पर वो क्लिक जरूर करेगा। अब अपनी वीडियो को किसी दूसरे वीडियो के नीचे आप किस तरीके से ला सकते हो वो मैं आपको बता दूं। देखिए, आपको इस तरीके की वीडियोस को लाने के लिए आपको अपनी वीडियो का टाइटल, टैग्स एंड डिस्क्रिप्शन दोनों का सिमिलर रखना होगा। आपको ये काम ही करना है, ऐसे ही आपको डिस्क्रिप्शन सिमिलर करनी है। देखिए, सिमिलर से मतलब है आपको एक बड़े यूट्यूबर की वीडियो को सर्च करना है। कोई भी बड़े यूट्यूबर की, मान लो किसी भी यूट्यूबर की आप वीडियो को सर्च करो, उसके बाद आपको उसका टाइटल देखना है, टाइटल उसका किस तरीके का है। टाइटल देखने के बाद उसी तरीके का टाइटल आपको अपनी वीडियोस में लगाना है। टाइटल आपको वही यूज करना है जो आपकी वीडियो से मैच खाता हो, उसकी वीडियोस और आपकी वीडियोस दोनों सेम हो, यानी कि एक ही कैटेगरी पर बनी हुई हो, तभी आपको दोनों का टाइटल सेम रखना है, यानी कि सिमिलर रखना है, सेम नहीं रखना है। आपको अपनी टाइटल में थोड़ा सा चेंजिंग्स करना है और उसकी वीडियो का जो टाइटल है उसके ही मिलता जुलता आपको रखना है, सेम नहीं करना है। अगर आपने अपने टाइटल को उसके टाइटल के सेम कर दिया तो आपकी वीडियोस पर स्ट्राइक पड़ सकती है। तो इसलिए आप अपने टाइटल को सिमिलर रखेंगे, थोड़ा बहुत चेंजिंग उसमें करेंगे। और ये जो सब काम है वो क्रोम ब्राउजर में ही होगा। आप अगर YouTube में डायरेक्ट करोगे तो आपका जो टाइटल है वो कॉपी नहीं होगा, आपको क्रोम ब्राउजर में करना है। उसके बाद आपको उसकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन को कॉपी करना है। मैं आपको प्रॉपर एसईओ बता रहा हूं जिससे आपकी गेमिंग वीडियो बहुत ही तेजी से बढ़ने लगेगी। आपको ऐसा ही करना है क्योंकि हर कोई ऐसा ही करता है तभी अपनी वीडियो को Grow कर पाता है। उसके बाद आपको उसकी वीडियो की जो डिस्क्रिप्शन है उसे कॉपी करना है और आके अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसे पेस्ट कर देना है। ध्यान रहे उसकी कोई भी वीडियो लिंक या फिर कोई भी वेबसाइट लिंक आपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पेस्ट नहीं करनी है, वो सब काट देनी है। उसके बाद जो टैग्स हैं, हैशटैग्स हैं, उनको कॉपी करके अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डालने हैं।
ध्यान रहे आपको इसमें भी थोड़ा बहुत चेंजिंग्स करना होगा, नहीं तो आपकी डिस्क्रिप्शन की कॉपीराइट आ सकती है। इसी तरीके से आपको टैग्स भी कॉपी कर लेने हैं और अपने वीडियो के टैग सेक्शन में आकर उसे डाल देने हैं। दो चार टैग्स आपको चेंज कर देने हैं, ठीक है। इस तरीके से अगर आप अपने वीडियो का एसईओ करते हो तो आपकी गेमिंग वीडियो बहुत ही तेजी से रैंक करेगी। अब नंबर चार पर आता है हमारा थंबनेल। थंबनेल एक YouTube चैनल को ग्रो करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण फैक्टर होता है, क्योंकि जो भी व्यूअर आपकी वीडियो को देखने आता है तो उसका जो सबसे पहला इंप्रेशन होता है वो आपके थंबनेल पर पड़ता है। अगर आपकी वीडियो का जो थंबनेल है वो दूसरे की वीडियो से बिल्कुल अपोजिट मालूम पड़ता है, यानी कि अलग मालूम पड़ता है, तो इससे आपकी वीडियो चलने के चांसेस 99% बढ़ जाते हैं। और उस थंबनेल को देखकर जो व्यूअर YouTube पर आते हैं वो आपके वीडियो पर जरूर क्लिक करेंगे ही करेंगे। अब नंबर पांच पर है वो है टैग्स का सही उपयोग करना। देखिए gaming channel के लिए सही टैग्स का चयन करना बहुत ही आसान है। बिल्कुल चुटकी में आप इन टैग्स को सर्च कर सकते हो जो आपकी वीडियो से रिलेटेड है। देखिए कैसे, मैं आपको बताता हूं। इस वीडियो में आपको ब्राउजर में जाना है, ब्राउजर में सर्च करना है रैपिड टैग्स। ये जो वेबसाइट मैं आपको बता रहा हूं इससे आप कॉपी करके अपनी वीडियो में टैग्स डालो, आपकी वीडियो 100% रैंक करेगी। जैसे ही आप रैपिड टैग्स सर्च करोगे उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा, आपको इस पर क्लिक करना है जाकर। उस पर क्लिक करने के बाद आपको अपनी वीडियो से रिलेटेड एक टैग को यहाँ पर डालना है। यहाँ आने के बाद जिस भी गेम का आपने वीडियोस बनाया है आपको उस वीडियो से रिलेटेड एक टैग्स को निकालना है, यानी कि एक टैग्स को अपने दिमाग में फिट करना है। मान लो मैंने वीडियो बनाई पबजी की, तो पबजी जो गेम है मैंने उसमें से एक कैरेक्टर निकाला, उसका मैं टाइटल डाल दूंगा। यहां पर मैं डाल दूंगा पबजी वीडियो। अगर पबजी वीडियो डाल दिया तो मेरे सामने बहुत सारे टैग्स आ जाते हैं कि पबजी वीडियोस वायरल या कैसे जो भी टैग्स होते हैं सर्चेबल वो आ जाते हैं। तो आपको इसी तरीके से एक टॉपिक को यानी कि एक कीवर्ड को यहाँ पर सर्च करना है और आपके सामने वो सभी टैग्स निकल कर आ जाएंगे। आपको इन्हें कॉपी करना है और अपने वीडियो के टैग सेक्शन में जाके डाल देनी है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आज का वीडियो आपको बेहद ही पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका कोई सवाल है तो मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। दोस्तों अगर आपको कोई भी मुझसे हेल्प चाहिए तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में अपने इंस्टाग्राम की लिंक दी है, आप वहां पर जाके उसे फॉलो करो और मुझसे जो भी हेल्प चाहिए वो मुझे डीएम कर दो, मैं उसका फटाफट आपको रिप्लाई दे दूंगा और आपकी जो समस्या है उसका समाधान भी कर दूंगा। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही नए इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।